हाय गाइस, तो यार यहाँ पे हमारे पास यूजीसी की तरफ से एक काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिस आया है। शायद आप में से कई लोगों ने देख भी लिया होगा, बट मैं आपको ये नोटिस तो दिखाऊंगा ही, साथ ही साथ मैं आपको कुछ आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी एड्रेस करूंगा कि एग्जाम के एक्सपेक्टेड डेट क्या है और आपको और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा। तो उस पर आने से पहले सबसे पहले तो देख लेते हैं नोटिस है क्या। बेसिकली बस ये ऑफिशियल नोटिस है कि CUCET होगा, इसको कंफर्म करते हुए। दूसरी यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या मेंशन है कि फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल से CUCET के फॉर्म्स अवेलेबल हो जाएंगे, आप लोग भर सकते हो CUCET के फॉर्म। तो यानी कि कंफर्म भी है और एप्लीकेशन की डेट भी आ गई है। बट अब सबसे बड़ा क्वेश्चन उठ के जो आपका आ रहा है बच्चों का कि भैया एग्जाम की डेट क्या हम मान के चले। देखो यार, एग्जाम की डेट आप मान के चलो कि बेयर मिनिमम जुलाई एंड होगी, ठीक है, और मैक्सिमम लगभग लगभग मान के चलो, सॉरी बेयर मिनिमम जो है वो जुलाई मिड होगी, ठीक है, बेयर मिनिमम आप मान के चलो जुलाई मिड होगी और आपका जो मैक्सिमम आप मान के चल सकते हो वो जुलाई एंड या फिर थोड़ा सा और इनकी दिलदारी हो गई तो ये अगस्त में करवा सकते हैं आपका CUCET का एग्जाम, क्योंकि देखो आपके बोर्ड्स जो हैं वो जून में खत्म हो जाएंगे। अब उसके बाद लगभग एक से डेढ़ महीना देंगे आपको एंट्रेंस के लिए, CUCET के लिए प्रिपेयर करने के लिए। तो आप इसको एक्सपेक्टेड डेट्स मान सकते हो और इसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो। अब देखो ये कंफर्म तो नहीं है, चीज़ें चेंज हो सकती हैं, बट लेट्स सी क्या होता है, बट आप इसको अभी तक के लिए बेंचमार्क लेके चल सकते हो। अब इसके बाद मैं आपको एक और चीज़ इंपॉर्टेंट बता दूं कि भाई आप लोगों के बहुत सारे डाउट्स हैं, डी यू जैट का क्या होगा, नॉन मैथ्स स्टूडेंट्स का होगा, डी यू में क्या होगा, इसमें क्या होगा, उसमें क्या होगा। मैं आपको बता देता हूं, आज पाँच बजे हम लाइव स्ट्रीम करने वाले हैं। मैं आपकी लाइव स्ट्रीम करूंगा, उसमें सारे क्वेश्चंस आप लोगों को एड्रेस करूंगा, सिलेबस को डिस्कस करूंगा, सारी चीज़ें डिस्कस करूंगा। तो पाँच बजे आ जाना बिल्कुल ध्यान से, ठीक है। और आपको मैं एक और चीज़ बता दूं, देखो सेक्शन सी है, ठीक है, हमारे क्या है, तीन सेक्शंस हैं CUCET के अंडर। सेक्शन सी जो है वो एनसीईआरटी से आएगा। तो अभी तक आपने जो ट्वेल्थ में पढ़ा है और जो अपने ट्वेल्थ के टीचर से आप पढ़ते आ रहे हो उसका सेक्शन सी में यूज आएगा। तो अपने टीचर से भी पढ़ते रहो और अपनी एनसीईआरटी, अपनी पढ़ाई जो भी बुक आप रेफर कर रहे हो उसको भी पढ़ते रहो। बाकी सेक्शन ए और सेक्शन बी, सेक्शन ए और सेक्शन बी जो कि आपका एप्टीट्यूड होने वाला है और लैंग्वेज होने वाला है, आपका ए होना है लैंग्वेज और बी एप्टीट्यूड, इनकी पढ़ाई के लिए आज हमारा नेक्स्ट बैच आने वाला है, आज रात को आ जाएगा। तो भाई अब फटाफट से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, अब तो कोई ऑप्शन बचा नहीं है। तो बैच आएगा, डिटेल्स सारी देख लेना और फटाफट एनरोल कर लेना, क्योंकि हम लिमिटेड सीट्स के साथ ही लॉन्च करेंगे ये वाला बैच आज अपना, ठीक है। उसके अलावा इस नोटिस में और इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं बता दूं तो फिर आपका थर्टीन लैंग्वेजेस में होने वाला है CUCET। थर्टीन लैंग्वेजेस में ये मान के चलो सारी जो लैंग्वेजेस यहाँ मेंशन है ये होंगी, बट इसमें भी एक इंपॉर्टेंट चीज समझना कि दिल्ली यूनिवर्सिटी हमेशा से या मेजॉरिटी यूनिवर्सिटीज हमेशा से इंग्लिश को प्रेफरेंस देती आई हैं। डीयू में मेजॉरिटी कोर्सेज में एडमिशन के लिए इंग्लिश कंपलसरी होता था, तो आप लोग ये मान के चल सकते हो कि यहाँ पे जो मेन लैंग्वेज होने वाली है जो टॉप यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस के लिए वो इंग्लिश ही होके आने वाली है, कि आपको इंग्लिश में ही एग्जाम देना पड़ेगा। बाकी तो लेट्स सी क्या होता है, बट डीयू शुरू से इंग्लिश को लेकर स्ट्रिक्ट रहा है। और एक चीज़ और मेंशन करी गई है कि भैया यहाँ पे आपका मेजॉरिटी या फिर मतलब मेजॉरिटी तो नहीं बट काफ़ी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ ने कंफर्म कर दिया है सी you set. Mainly इसमें डी यू का नाम आता है। उसके अलावा अगर हम बात करें B H U, Banaras Hindu, Jamia Millia और आपका अलीगढ़ मुस्लिम, इन्होंने कंफर्म नहीं किया है। और आज न्यूज़पेपर में आर्टिकल भी आया कि इनके चेयरपर्सन्स ने कहा है कि भाई हमारे पास जब सी you set का ऑफिशियल नोटिस सरकार से आएगा तो हम इसके बारे में डिक्लेयर कर देंगे। बट कल यूजीसी के चेयरमैन ने बोला ही था कि भाई सब सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के लिए कंपलसरी है सी you set के थ्रू एडमिशन लेना, तो आप ऑफकोर्स इनको तो इंक्लूड करके सारी यूनिवर्सिटीज़ को चलोगे ही चलोगे। तो भाई और भी जो क्वेरीज है अपने कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दो, मैं पाँच बजे आके एड्रेस करूंगा लाइव भी, और आज कमेंट सेक्शन में जो भी आप नीचे अच्छी क्वेरीज डालोगे उनको भी। तो best of luck guys and bye.